जाइन दोस्तों स्वागत है आपका पंकेच फोजी स्टेडी ग्रूप पर आज हम बात करने वाले देखिए इंडियन पोस्ट ओफिस में बहुत अच्छी बैकेंसी निकलिए अर्थिस हजार प्लस बैकेंसी इसमें आए हुई आपको पता है बैकेंसी है टैंथ से कोई आपक कर सकते लेकिन जो डाउट आता है ना बच्चों के मन में कि क्या सर हम इसमें अप्लाई करें क्या भरती पहले सी सेट हो गई क्योंकि आप यूपी ऐसा ही बाले में देख रहे हैं कि उसमें कुछ ना कुछ जो मुन्ना भाई थे वह पकड़े गए हैं तो काफी बच्चे कन confusion में है कि इसमें अब क्या होने बाला क्या हमारा लो मेरिट है तो क्या सलेक्चन हो जाएगा या दूसरी तरह की बहुँछ ज्यादा confusion इसमें वीडियो में बच्चों एक करें परसनली मुझसे पूछ रहे थे कि सर क्या हमारा सलेक्चन हो जाएगा नहीं होगा तो इस चाम के होना बहुत बड़ी बैकंसी अब परसंटेज की बात करते हैं कि वहılुकुल आपकी लगेगी टैंथ में जो माक्स उसके हिसाफ लगने वाली यह लेकिन क्या हम उस बेस पे अगर मेरे नममर टन के हिसाफ से कम है तो क्या मैं फॉम नहीं भरू आप पताइए आपको भरना चाहिए अगर मैं आपसे भी परसनल कोश्चन पूछ हूँ कि क्या मेरे 70 परसेंट या 80 परसेंट नंबर हैं तो क्या मैं GDS का फोम भरूं पोस्ट ओफिस में जो बैकेंसी निकली 38,000 क्या मैं फोम भरूं या नहीं भरूं अगर नहीं भरूं तो क्या मेरे चांस है लगने के लगने के अगर मैं फोम ही नहीं भरूंगा तो मेरे चांस क्या है अगर यह परसेंटेज के हम बात करें तो कहीं न कहीं 24, 24, 15 के आसपास से बच्चों के जो percentage है वो हाई होने लगे हैं उससे पहले अगर किसी के 60-60% भी मेरे खुद के 58% है तो क्या मैंने सरकारी नोकरी नहीं ली ले ली है वही नसीब भी है अपना कर्म भी करो और यह सब कुछ करो तो उसमें अगर हम बात करें तो दोजग चोजय के आसपास से बच है उनोंने उसे अपने वह सीअज सब्त subt polls नहीं यहता होना है फिसली बार में नहीं जो हुआ खरते तो उसके 75% नंबर थह तो उन touch-colle जाता है धन्द लिवाजी हो जाती है मैं नहीं भरूंगा तो मैंने उसको समझाया कि भाई देख जो मेरिट होती है ना मेरिट आपके नंबर पर बेसक है कि आपके जो हाइश्कूल में मार्क्स है उसके इसाफ से मेरिट लगेगी लेकिन कहीं करता है कि आप कि सेंटर से करने यह जो मेरिट बनेगी आपकी पोस्ट ऑफिस औपिस में दसी बंदों नए अप्लाई किया तो दस की merit बने गी और किसी अच्छे location पर आपने post office पर apply कर दिया वहां पर 1000 बच्चों ने अप्लाई किया है तो उन 1000 की merit बनेगी आप समझो मेरी बात आप form ही apply निक रोगे तो बहुँ आपका होगा कहां से और रही धान्दले की बाद मैं आपको लेता हूं कि इसमें एक भी रुपे का धानली नहीं चलती बिल्कुल और निश्पक्स से बिल्कुल बैकेंसी ये खिलियर होने बाली है तो आप से मैं उम्मीद करता हूं चोटे भाई या बड़े भाई जो भी समझे कि आप इसमें अपलाई करेंगे और बच्चे कितने सार् आप अपलाई कर सकते हैं तो बहुत सारे बच्चों ने ऐसा भी किया कि सार्ट यहां पच्पन पच्पन चालिश चालिश भी वैकेंसी के लिए अपलाई फोर्म किया है क्योंकि देखिए जर्नल है और ओवी सी है आपको 100 रुपे का फोर्म फीस लगने वाली है लेकिन इस करते एक चीद ध्यान रखना कि जहां से आप फोर्म फिलब कर रहे हैं वहां कि लोकल लेंग्वेज की आपको जानकारी होनी चाहिए क्योंकि लोकल लेंग्वेज की जब तक जानकारी नहीं होगी आप नोगरी कर नहीं पाएंगे अगर माली जे महराष्ट में चलेगा जाएगा फोर्म डाली है अगर आप जर्नल में भी है ओवी सी में भी है सोर पे का फोर्म पड़ रहा है तो क्या दिक्कत है यार सरकारी नोगरी है ध्यान रखना यह मैं किसी को कुछ्टे साजी नहीं कर रहा हूं कि कुछा उठाना यह गलत बात है एक वह होता है तो बैके अच्छी है 38000 प्लस वेकैंसी है साफ सूतरी वेकैंसी होने वाली है पसंटेज को मत बर्यत दीए कि यार मेरे दो 70% है मेरे 90% है मेरा हो जाएगा 90% वाला रखा रह जाएगा और आपके साथ 55% भी है ना और थोड़ सा आपकी जो खिसमत थोड़ी जोड दे रही है तो आप पीसे भी डाल सकता हूं यहां से भी दाल सकता हूं तो ओनलाइन देखिये उसकी फोम की जो नोटिफिकेंस नोटिफिकेंस बहुत लम्बा है लंबा चुड़ा है नहीं पड़ पाऊँगे उसको तो जब भूम भरने जाएंगे उसमें देखिए कि आप कहां-कहां से आप फॉम भर सकते हैं फॉम भरिये मैरीड डाउन जाएगी मैरीड मैंने बताया पोस्ट ओफिस के साफ से बनती है तो यह मैं सोचेगा मेरे बरावर बाला कि नभावर परसेंट मेरे तो नहीं होगा आपका होगा दिए उसका नहीं होगा लेकिन जब आप फॉम ही अप्लाइन न लगया आना तो आप तो बिलकुल कर लोगे मुझे पता है आप समझें जो मैं कहना चाहरा हूं कि आप नोगरी कि तरफ कर लिए आपके लिए सोचा हुआ है एक दूसी पोस्ट ऑफिस में पोस्ट बैंगर के चम करके आती है और उसमें 2 साल की सर्विस्ट मांक तैं है जी डियीकक डांक सेवक वाली में 2 साल की kchevak वाली में अगर उसमें आप iisoden ले लेते हैं तो आप अपलाई कर सकते हैं तो उसमें अच्छी बहुत अच्छी बेंशी है तीस हजार के आशपास उसमें तो भी आपके लिए बैटरीन होने वाली है तो कही ना कहीं फर्स्ट स्टेज के लिए आपको करना पड़ेगा आपको करना पड़ेगा जो नकार हैं जो बिल्कुल मंद देगा सबसे जादा क्या रही लगना जाए कहीं इसका हो ना जाए तो उसकी बात मसुनिए किसी की पी सुन लिए अपने महापाप से एक बार कंसर्ण कर लिए सो रुपे की बात है दोस्तों की बात है भर दीजिए अगर कोई डाउट आता है तो कमेंट्स कीजिए मैं आपके ठूशन लिए की कोसिस करूँगा जो भी डाउट्स है रिप्लाई करने के कोसिस करूँगा कोई भी जानकर इस बैकैन से सरे जीडियस की बैकैंस 가지 सरे लेइंट लग्ष है कि आपको आपको नोक्री दिलाना आपको मोटिवेट करना आपको यार इंस्टेंट करना कि भाई भरिए नोक्री करिए अभी नहीं करी तो कुछ टाइम बाद एर्थ पी कमिशन लगने बाला है और कुछ बच्चे ऐसे होंगा कि यारॉरकी एज निकलने वाली है तो जो भी opportunity जिस time में आपको मिल रही है ना उसको gain कीजिए कि कल को पस्ताना न पड़े बच्चे बोलेंगे आप से कि भाई पिता जी वह जीटेस बारी बेकैंसी निकली थी क्या हुआ आपने तो क्या हुआ यार मैंने भरा ही नहीं अरे भर लेते तो नोगरी भी लग जा द के बहुत दिये कि आपके high school में कितने percentage और आप कहां से apply करने वाले हैं तो इस वीडियो में इतना ही मिलते हैं अगले किसी वीडियो में चल सब्सक्राइब कर लिए दोस्तों तब तक के लिए जय हुआ है